Is Doctor Sachin Goswami and I welcome you on our YouTube classes Goswami classes. दोस्तों, आज इस सीरीज़ में मैं आपको LITERARYTERMS के कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आपको कवर कराने वाला हूं। और जैसे कि आपको पता ही है कि ये हमारा एक मिशन चल रहा है जिसका नाम है MISSION UP TGT PGT ENGLISH 2022। तो दोस्तों, देर न करते हुए स्टार्ट करते हैं आज के टॉपिक्स। आज जो मैं आपको टॉपिक्स करा रहा हूँ दोस्तों, वैसे तो वो माइनर टॉपिक्स हैं, लेकिन आपको पता है कि कोई भी चीज़ अगर जो आपको आती नहीं है तो चाहे वो कितनी भी इजी क्यों ना हो, वो आपके लिए डिफ़िकल्ट हो जाती है। तो हर छोटे से छोटा पॉइंट, हर बड़े से बड़ा पॉइंट आपको क्लियर होना चाहिए। तो अगर आप पे आता है तो आपका रिवीजन हो जाएगा और नहीं आता तो आपको एक नई चीज़ जानने को मिलेगी। तो दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। सबसे पहला जो टर्म आज हमारा आता है वो है घोस्ट राइटर। सबसे पहला टर्म है घोस्ट राइटर। अब ये घोस्ट राइटर होता क्या है? अगर जो आप इसको हिंदी मीनिंग निकालें तो आप सोच रहे हो कि भूतों का लेखक, भूत लेखक। नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। घोस्ट राइटर अगर जो मैं आपको क्लियरली बताऊं तो वो राइटर्स होते हैं दोस्तों जो क्रेडिट नहीं लेते, यानी कि उनको एक अमाउंट मिल जाती है और उस अमाउंट के बदले में वो आपको वर्क लिख के देते हैं और नेम आपका हो जाता है। कहने का मतलब आप कुछ नहीं करना चाहते और उस समय आप एक घोस्ट राइटर हायर कर लें, वो आपके लिए किताब लिखेगा और उस पर नाम आपका होगा। तो this is called ghost writer, ये घोस्ट राइटर कहलाता है। तो ghost writers are writers for hire who are paid but receive none of the credit for the work produced. दोस्तों, घोस्ट राइटर्स वो राइटर्स होते हैं जो कि हायर किए जाते हैं और उनको उसका पेमेंट होता है, लेकिन उनको उसका क्रेडिट जो है वो नहीं मिलता, कहीं उसका नेम मेंशन नहीं होता है, तो वो घोस्ट राइटर्स कहलाते हैं। इतना क्लियर हुआ? घोस्ट राइटर अगर जो अब आपका आ जाए एग्जाम में और इन पर फोकस करना है, आपने देखा होगा लास्ट टाइम भी कि कितने टिपिकल वे में LITERARYTERMS दिए थे, तो इसी वजह से ये नहीं कि आप जो कॉमन LITERARYTERMS हैं केवल वही आपको लेकर चलने हैं। अब थोड़ा सा डिफरेंटली आपको सोचना होगा कि पता नहीं कैसे क्या आ जाए। तो हर तरह से आप जो भी मेजर और माइनर LITERARYTERMS हैं वो सब तैयार करते हुए चलिए। इस सीरीज़ का पार्ट जो है आप बने रहिए और सीरीज़ अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि कमेंट बॉक्स में बता भी दिया करें। जब आप इतना समय अपना तैयार करने के लिए, सुनने के लिए निकालते हैं तो एक छोटा सा समय, हार्डली हाफ, हाफ अ मिनट होगा, तो उस समय को आप निकालिए, कमेंट बॉक्स में भी रिप्लाई कीजिए और अगर वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दिया कीजिए।
और अगर आपको लगता है कि इस ए, कोई प्रॉब्लम है, आपको कुछ चीज़ समझ में नहीं आ रही, तो उसको भी आप मुझे बताइए, अपने सजेशंस कमेंट बॉक्स में दीजिए। इसके बाद जिंगल। जिंगल आपने सुना ही होगा दोस्तों, जिंगल बहुत इजी है। अगर जो टर्म की बात करें, जिंगल होता क्या है दोस्तों? जिंगल उसको बोलते हैं, एक ऐसी पोएम बोलते हैं जिसमें राइम और रिदम हो, उसको जिंगल कहा जाता है। अब verse with strong rhyme and rhythm is called jingle. तो is that clear what is jingle? Jingle क्या है? जिंगल एक वर्स विद स्ट्रॉन्ग राइम होती है और राइम और रिदम के साथ होती है। जो बच्चों की पोएम्स होती हैं दोस्तों, वो जिंगल्स ही तो होती हैं। और इसके अलावा छोटे छोटे से सॉन्ग्स बनाए जाते हैं बहुत ही छोटे लिरिकल वे में, तो वो भी क्या होते हैं, वो जिंगल ही तो होते हैं। तो a verse with strong rhyme and rhythm is called jingle. इसके बाद मैन्यूस्क्रिप्ट की बात करते हैं। मैन्यूस्क्रिप्ट किसको बोलते हैं? मैन्यूस्क्रिप्ट बोलते हैं पांडुलिपि को, हस्तलिपि को मैन्यूस्क्रिप्ट बोला जाता है। दोस्तों फॉर एग्जांपल आपको एक छोटा सा मैं उदाहरण दूं, रेनेसा एज पर हम आते हैं। जो रेनेसा एज है, what is that age? Rebirth, revival and reawakening of ancient Greek classical culture in Europe. जो ग्रीक का क्लासिकल कल्चर था उसका यूरोप में जो रिवाइवल हुआ, रीअवेकनिंग हुआ, वही क्या कहलाया, वो रेनेसा कहलाया था। लेकिन इस रेनेसा के पीछे कारण क्या रहा? सबसे मेजर कारण था ब्लैक डेथ। ब्लैक डेथ मैं पीछे एक्सप्लेन कर चुका हूँ, मेरी एक वीडियो स्पेशल बनी हुई है ब्लैक डेथ पर, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, आप उसे देख लेना। तो ब्लैक डेथ था। अब जब ब्लैक डेथ आई तो लोग पलायन करने लगे और यूरोपियन कंट्रीज़ की तरफ मूव होने लगे। और जब वो वहाँ पर मूव हुए थे तो अपने साथ हाथों, हाथों से लिखे हुए अपने ग्रंथ लेकर आए थे, जिससे वहाँ की जो कल्चर थी, यूरोप की कल्चर, वो और ज़्यादा धनी हो गई, क्योंकि उसमें मिक्सअप हो गया वो वहाँ का कल्चर और ग्रीक का कल्चर, वो सब जब मिल गए तो क्या हुआ, यूरोपियन कल्चर जो थी और ज़्यादा स्ट्रांग हो गई और ज़्यादा रिच हो गई। तो दोस्तों कहने का मतलब, मेरा समझाने का मतलब यही था, मैन्यूस्क्रिप्ट का मतलब जो हैंड रिटन बुक होती हैं, ठीक है ना, कोई भी ग्रंथ हो सकता है, एपिक हो सकता है, जो भी हैंड रिटन वर्क होता है हमारा या बुक होती है, दिस इज कॉल्ड मैन्यूस्क्रिप्ट, उसको मैन्यूस्क्रिप्ट कहा जाता है। आई होप कि क्लियर हो गया होगा। इसके बाद हम बात करते हैं नियोलॉजिज्म। नियोलॉजिज्म, न्यू, नियोलॉजिज्म क्या है दोस्तों? न्यू, न्यू से मतलब नया, ठीक है। और यहाँ पर जो इसका मीनिंग है वो क्या है, न्यूली कॉइन्ड वर्ड। नियोलॉजिज्म का मतलब क्या है दोस्तों? नियोलॉजिज्म का मतलब है न्यूली कॉइन्ड वर्ड, कोई भी शब्द जो नया आया है, डिक्शनरी में नया आया है या फिर कहीं से हमने अडॉप्ट कर लिया है, तो दैट इज कॉल्ड नियोलॉजिज्म। इसके बाद नॉम डी प्लूम। नॉम डी प्लूम क्या होता है ये? A fictitious name used by a writer to represent his work. एक काल्पनिक नेम होता है दोस्तों ये, जो कि एक लेखक के द्वारा लिया जाता है अपने वर्क को रिप्रेजेंट करने के लिए, that is called nom de plume, उसको नॉम डी प्लूम कहा जाता है। आई होप क्लियर हो गया होगा। इसमें ये जो LITERARYTERMS मैं आपको करा रहा हूँ जिसमें ज़्यादा पॉइंट्स बताता हूँ तो वो तो ज़्यादा के बेस पर तैयार करने कहीं से भी पूछा जा सकता है, लेकिन जो LITERARYTERMS मैं अब डिस्कस कर रहा हूँ दोस्तों, इनमें केवल जो पॉइंट मेंशन कर रहा हूँ वही एग्जाम में पूछा जा सकता है।
इसके बाद StockCharactersS किसे बोलते हैं? StockCharactersS. अब आपको लगेगा कि सर ये StockCharactersS क्या होता है, आपसे पहले हमने नहीं सुना, या फिर हो सकता है जिसको पता होगा उसके लिए बहुत ईजी होगा। तो characters those are commonly found in most of the pieces of drama और फिक्शन। ऐसे कैरेक्टर्स जो अधिकतर ड्रामा या फि-, फिक्शन में मिलते ही मिलते हैं, तो वो क्या कहलाते हैं? वो StockCharactersS कहलाते हैं। अब StockCharactersS में बात करें तो दोस्तों कुछ नेम होते हैं जो अक्सर हमें देखने को मिल जाते हैं। फॉर एग्जांपल हमने कहा एंटोनी नेम। एंटोनी हमें एक कॉमन सा नेम है, बहुत सारे प्लेज में और बहुत सारे वर्क में देखने को मिल जाएगा, स्पेशली इन एलिजाबेथन एरा। ऐसे ही पोर्शिया का आप देखें, या फिर जो अगर जो हम इस पर आए कि इंडियन LITERATURE पर आते हैं, इंडियन इंग्लिश LITERATURE पर, वहाँ पर एक व-, वर्ड आता है राजू, राजू नेम आता है। तो राजू एक ऐसा नाम है दोस्तों जो हमें अ-, अक्सर देखने को मिलेगा, एक ऐसा कैरेक्टर है, तो इनको बोलते हैं StockCharactersS. ऐसे कैरेक्टर्स क्या कहलाते हैं? StockCharactersS कहलाते हैं। Characters those are commonly found in most of the places और ड्रामा और fiction, those are called StockCharactersS. इसके बाद हम बात करेंगे सब्लिमिटी की। सब्लिमिटी क्या होती है दोस्तों? अब अगर जो आपने एक वर्क पढ़ा हो, एक बुक पढ़ी हो लॉन्जाइन्स की, लॉन्जाइन्स का ऑन द सबलाइम है, उसमें वो सब्लिमिटी की बात करते हैं, उसमें वो सोर्सेज ऑफ सब्लिमिटी की बात करते हैं। लेकिन मैं आपको ऑल इन ऑल सब्लिमिटी बताऊं तो सब्लिमिटी होती क्या है? सब्लिमिटी सबलाइम से बना सब्लिमिटी। अब ये सब्लिमिटी है क्या? Compound effect of all the quality that is found in every piece of literature. जो LITERATURE के हर तत्व में आपको मिले वो सब्लिमिटी है। अब सब्लिमिटी क्या होता है? अब इसमें भी दो चीजें आ जाती हैं, ट्रू सब्लिमिटी और फॉल्स सब्लिमिटी। ये भी दो होती हैं, एक तो ट्रू सब्लिमिटी होती है और एक होती है फॉल्स सब्लिमिटी। ट्रू सबलाइम का मतलब क्या होता है? ट्रू सबलाइम मतलब एक ऐसा वर्क, LITERATURE का ऐसा वर्क जिसको आपने एक बार पढ़ा लेकिन उसके बाद आपका दोबारा मन करता है कि मैं इसको पढ़ूं। ऐसी कोई मूवी है, आपने एक बार देख ली, आपने दो बार देख ली, तीन बार देख ली, चार बार देख ली, पांच बार देख ली, छह बार देख ली, बढ़ते ही जा रहे हैं, लेकिन यू नेवर गॉट बोर, कभी भी आप बोर नहीं हुए और नहीं होते हैं बोर। तो ऐसे इसका मतलब क्या है? उसमें ट्रू सबलाइम है, उसके अंदर सब्लिमिटी, और सब्लिमिटी भी क्या? ट्रू सबलाइम है। लेकिन एक वर्क ऐसा जिसको आपने एक बार पढ़ लिया, एक बार पढ़ा आपको सही लगा, लेकिन दोबारा आपको उसको पढ़ने का मन नहीं किया। ऐसी मूवी आपने एक बार देख ली लेकिन दोबारा देखने का मन नहीं किया। पहली बार में ये नहीं कि आपको अच्छी नहीं लगी, ठीक थी, बट दोबारा के लिए नहीं है। तो that is called false sublime, वो फॉल्स सबलाइम होता है।
तो सबलाइम क्लियर हुआ, true and false sublime. Sublimity में मैंने आपको बताया compound effect of all the quality that is found in every piece of literature that is called sublimity, उसको सब्लिमिटी कहा जाता है। इसके बाद एक टर्म आपने जनरली सुना होगा LITERATURE में, वर्नाकुलर। अभी वर्नाकुलर होता क्या है दोस्तों, किसको वर्नाकुलर बोलते हैं? डोमेस्टिक और नेटिव लैंग्वेज। जो डोमेस्टिक और नेटिव लैंग्वेज होती है दैट इज कॉल्ड वर्नाकुलर, उसको वर्नाकुलर कहा जाता है। एक बार मैं फिर से जल्दी जल्दी रिपीट कर देता हूं ताकि आपके बिल्कुल क्लियर हो जाए एक बार में ही। आपने एक चीज़ गौर की होगी, अगर आप इसको CLASSES को सीरियसली लेते होंगे और दिल के साथ पढ़ते होंगे, एंजॉय के साथ पढ़ते होंगे, तो आपको क्लास में ही वो टॉपिक्स क्लियर हो जाते होंगे, आपको दोबारा पढ़ने की जरूरत नहीं होती होगी। एक बार आप प्रॉपरली पढ़ लेंगे तो एक बार में ही आपको तैयार हो जाएंगे। एक बार सुन लीजिए वीडियो को, तैयार हो जाएंगे। घोस्ट राइटर, अब I hope कि हमेशा याद रहेगा। घोस्ट राइटर कौन होते हैं? घोस्ट राइटर वो होते हैं जो, अ, दूसरों को के लिए वर्क करते हैं पैसा लेकर। ऐसे राइटर्स घोस्ट राइटर कहलाते हैं। जिंगल क्या होती है? एक ऐसी वर्स जिसमें राइम और रिदम होती है, वो जिंगल कहलाती है। मैन्यूस्क्रिप्ट क्या होता है? हाथों से लिखा हुआ कोई भी ग्रंथ या पुस्तक क्या कहलाती है? मैन्यूस्क्रिप्ट कहलाती है, जिसको हम पांडुलिपि या हस्तलिपि के नाम से भी जानते हैं। नियोलॉजिज्म क्या होता है? नियोलॉजिज्म का मतलब होता है न्यूली कॉइन्ड वर्ड, जो नए शब्द आए हैं वो नियोलॉजिज्म कहलाते हैं। नोम डी प्लूम का मतलब क्या होता है दोस्तों? नोम डी प्लूम का मतलब है कि एक फिक्शियस नेम, एक काल्पनिक नेम लिया गया है राइटर के द्वारा अपने वर्क को रिप्रेजेंट करने के लिए एक फिक्शियस नेम का यूज किया जाता है, जिसको नोम डी प्लूम बोला जाता है। StockCharactersSublimityNeologismetc कौन से होते हैं? StockCharactersSublimityNeologismetc वो होते हैं जो कॉमनली ड्रामा या फिक्शन में हमें मिल ही जाते हैं, उनको StockCharactersSublimityNeologismetc कहा जाता है। सब्लिमिटी की बात करें तो सब्लिमिटी क्या है? कंपाउंड इफेक्ट है of all the quality that is found in every piece of literature. In true sublime and false sublime, दो तरह के सबलाइम होते हैं और सोर्सेज इसकी होती हैं अकॉर्डिंग एज पर दी लॉन्जाइंस। उसको मैंने डिटेल में बताया हुआ दोस्तों। लॉन्जाइंस के, लॉन्जाइंस की जो थ्योरी है सब्लिमिटी को लेकर, सबलाइम को लेकर, सोर्सेज ऑफ सब्लिमिटी को लेकर, ट्रू एंड फॉल्स सबलाइम को लेकर, इसके ऊपर एक स्पेशल वीडियो भी है मेरी, तो वो भी आप देख सकते हैं। इसके साथ वर्नाकुलर, वर्नाकुलर क्या है? डोमेस्टिक और नेटिव लैंग्वेज जो है वो वर्नाकुलर कहलाती है। तो दोस्तों ये थी आज की क्लास, उम्मीद है आपको समझ में आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक और कमेंट जरूर करना, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें। और इसके साथ साथ मैं आपको वही इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा, अगर जो आप नए हैं, कि हमारी एक स्पेशल स्कीम चल रही है। स्कीम ये है कि आप हमारी जो रिकॉर्डेड CLASSES हैं, प्रीवियस रिकॉर्डेड CLASSES हैं, कंप्लीट रिकॉर्डेड CLASSES हैं from the day one till the last, जिसमें LITERATURE और ग्रामर दोनों इंक्लूड हैं, उनको अगर जो आप परचेस करना चाहते हैं तो केवल एक हज़ार रुपये में, ये लिमिटेड डेज हैं ऑफर के, तो आप उनको परचेस कर सकते हैं, उन CLASSES को ले सकते हैं। इसके साथ साथ अगर आपको नोट्स चाहिए, वन लाइनर नोट्स जो कि हार्ड कॉपी में आपके एड्रेस पर डिस्पैच किए जाएंगे, उसकी कॉस्ट दो हज़ार रुपये है, तो तीन हज़ार में दोनों बैठते हैं। लेकिन अगर आप दोनों चीज़ें एक साथ लेते हैं तो केवल ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ में आपको ये पूरा पैकेज मिल जाएगा। और जब आप मेरी CLASSES से जुड़ रहे हैं तो मैं चाहता हूँ कि आप पूरे पैकेज के साथ जुड़ें तो और भी अच्छा रहेगा।
तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। Thank you very much. Yours doctor Sachin Goswami.